मुंबई में हुआ इंडिया वेब फेस्ट सीजन 6, जहां पर लगा वेब के सितारों का मेला। इस मौके पर ओटीटी इंडस्ट्री के लोगों के साथ साथ मनोरंजन की दुनिया के कई कलाकार दिखाई दिए, जिनमें नाम शामिल है Ranvir Shorey, उर्फी जावेद, रकुल प्रीत, अपार शक्ति खुराना, राहुल बोस और भी कई सितारे यहां पर पहुंचे, जहां पर हुआ ओटीटी से जुड़े मुद्दों पर सवाल जवाब।
सो, अगर इस वक्त किसी भी चीज़ की धूम है तो वो है स्त्री टू की and Aparshakti. The man is here with us. Aparshakti बहुत ही अलग तरह का अनएक्सपेक्टेड मैं कहूँगी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन सामने आया है। In fact review as well, बहुत ही कम ऐसा देखने को मिलता है कि दोनों साथ साथ आगे बढ़ रहे हो। How is the vibe?
ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि बहुत कम समय ऐसा होता है कि रिव्यू भी अच्छे हैं और नंबर भी अच्छे हैं और टचवुड परफॉर्मेंसेज भी अच्छी हैं। I think it's beautiful to see everything land you know together in totality. Audience का प्यार मिल रहा है हर एक चीज़ को, राइटिंग को, डायरेक्शन को, म्यूज़िक को, एक्टर्स को, तो टचवुड इससे अच्छी बात क्या हो सकती है।
सो आज क्या एक लुक रखा है आपने?
देखिए, आज तो मैं पुष्किन वर्मा बन के आया हूँ। <laughs> खैर ऑफ कोर्स पुष्किन के टोटल कंप्लीट लुक में नहीं, but having said that, Pushkin Verma is, वो एक कहानी बता रहा है, एक बहुत ही अद्भुत कहानी बता रहा है। The film is called Berlin, और बर्लिन में पुष्किन वर्मा एक साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर है, टीचर है, और you know सरकार उसको हायर uh, करती है उनका एक केस इन्वेस्टिगेट करने के लिए, जहाँ पर उन्होंने एक कल्प्रिट पकड़ा है जो सुन नहीं सकता और बोल नहीं सकता है। एंड क्योंकि मैं एक साइन लैंग्वेज टीचर हूँ एक स्कूल में, तो मैं ये केस इन्वेस्टिगेट करने के लिए आता हूँ। तो आप अभी ट्रेलर देखेंगे, यहाँ पे आज हमारा ट्रेलर लॉन्च भी है। I think the perfect place to launch a trailer, and Zee five पे जल्दी आप फिल्म देख पाएंगे।
बिल्कुल, और क्योंकि ओ टी टी की जहाँ बात भी की जा रही है बहुत ही ज़्यादा कंटेंट को लेकर, क्योंकि पहले हम देखते हैं कि अ, हालांकि फिल्मों में उस तरह से बहुत ही मसाला एंटरटेनिंग वाइब क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, लेकिन ओ टी टी बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदारी भरा हो गया है, आपकी कंटेंट चाहिए बॉस। तो यहाँ पर क्या एक सोच है आपकी उसको लेकर when it comes to?
First of all very good question यार, कि ये जिम्मेदारी भरा हो गया है ओटीटी। बहुत कम लोगों ने अभी तक ये सवाल पूछा है आके। Having said that, you right, responsibility वाला हो गया। You need to come with a product which is pure, which is organic, which is relatable, which is uh, never told before. And I think Berlin, most of the boxes tick mark karta hai, and we are extremely proud of what we have, you know, um, uh, made. Uh, because अभी तक जितने भी फिल्म फेस्टिवल्स में हम गए हैं all across the globe, you know, from uh, uh, London uh, to Melbourne, आप कहीं पे भी किसी की भी uh, मामी में भी थे हम, एल ए शिकागो, हर जगह uh, बहुत अच्छे रिव्यूज़, बहुत अच्छी बातें सुनने को मिली, बहुत अच्छे क्यू एन ए हुए उसके बाद। एंड आज भी ट्रेलर लॉन्च के बाद एक क्यू एन ए है, सो I think वहाँ पे भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर होंगे। uh, तो इसलिए we are we are very proud of what we have made and I think Atul Sabharwal, the writer and director of the film, has a has a beautiful knack of telling stories in the most organic and pure way possible. बहुत ही सटीक लिखते हैं। जुबली उन्होंने लिखी थी लास्ट, एंड मुझे लगता है फ्रॉम पाउडर टू बर्लिन जो कुछ भी अभी तक उन्होंने किया है, क्लास ऑफ 83 बीच में आया, बहुत ही ज़्यादा you know अच्छी और एस्थेटिकली करेक्ट स्टोरी टेलिंग है। एंड टचवुड बहुत मज़ा आया उनके साथ काम करके।
लास्टली प्लीज़ बता दीजिए, आज आप वेब फेस्ट में आए हैं, what are we looking forward to?
यार देखिए, जब भी ये मेरा पहली बार नहीं है, मैं तीसरी बार आ रहा हूँ यहाँ पे। And I think I W M Buzz have really you know वो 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 ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं और जो अभी तक हमने इंडिया में ओ टी टी की ग्रोथ देखी है उनका बहुत बड़ा हाथ है उसमें, uh, बहुत श्रेय जाता है उनको, बहुत कमाल के बीच में। अच्छा, एक और चीज़ मैंने देखी है, जब बीच में अवार्ड शोज़ भी करते हैं I W M बज़, तो हमेशा रेलेवेंट लोगों को, जो लोग डिज़र्व करते हैं, सिर्फ उन्हीं को ही नवाजते हैं। ऐसा कुछ, सब कुछ मेरिट पे होता है, कुछ ज़बरदस्ती का नहीं होता है। So which I think is one of the most beautiful things about this platform.
Well, OTT platform का अलग ही धूम है और वहाँ की अलग ही चार चांद होती है। Ranveer is here with us. Ranveer, पहले सबसे तो प्लीज़ बताइए, क्योंकि जिस तरह से मैं कहूँगी इंडियन सिनेमा में या फिर इंडियन कंटेंट जो प्रोड्यूस किया जाता है उसमें एक अलग ही तरह की धूम आई थी, चाहे फिर स्टोरी टेलिंग का ज़रिया हो या फिर जिस तरह की कहानियाँ लिखना हो, कितना आपको लगता है that OTT has been played a part?
OTT has made a huge difference because cinema घर थे पहले सिर्फ, फिर हमारे पास टीवी आया, टीवी का बूम देखा हमने, बट फिर भी you know demand बहुत काफ़ी ज़्यादा है और सप्लाई भी बहुत ज़्यादा है of story telling, film making, so वो भी कम पड़ता था। अब इंटरनेट के आने से, स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स और वैसे जनरली इंटरनेट के आने से फाइनली हम एक डेमोक्रेटाइजेशन देखते हैं ऑफ मीडिया एंड एंटरटेनमेंट, जहाँ पे हर कोई you know हर किसी को डायरेक्ट अपनी ऑडियंस तक पहुंचने का एक ज़रिया मिला है। सो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हों या इंटरनेट हो, I think they are a boon for story telling.
बिल्कुल, ऑल्सो because जिस तरह से हमने देखा भी बहुत सारे ऐसे एक्टर्स जिनको यूजुअली uh, उतना एक्सप्लोर करने नहीं मिला हो, uh, फिल्म की बात की जाए तो जो थिएटरिकल रिलीज़ हुआ करती है, लेकिन वहाँ पर ओटीटी पर बहुत ही अलग शेड में वो आया और लोगों ने उनको पसंद भी किया उनका वो शेड। ऑल्सो क्योंकि बहुत सारा ऐसा कंटेंट भी होता है जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा फिल्टर डालना पड़ता है कि बहुत ज़्यादा एज बैरियर हो जाता है। क्या लगता है आपको उस पर भी कितना काम करने की ज़रूरत है and for the actors as well?
नहीं, आई थिंक uh, हर किसी को इवॉल्व uh, करना पड़ता है समय के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ, एंड एंटरटेनमेंट हो या एक्टिंग हो, दे आर नो डिफरेंट। तो आजकल तो आपको पता है, मतलब सीरीज़ से लेकर टेन पार्ट सीरीज़ से लेकर डेढ़ मिनट की शॉर्ट्स या रील तक फॉर्मेट्स हैं, अलग अलग फॉर्मेट्स हैं, you know डेढ़ मिनट का, तीन मिनट का, दस मिनट का, <laughs> आधे घंटे का, एक घंटे का, डेढ़, सो इतनी जब एवोल्यूशन चीज़ें इतनी चेंज हो रही हों तो एक्टर्स को भी उस हिसाब से ही अडेप्ट करना पड़ेगा और चेंज करना पड़ेगा। वो तो you know there is no there is no way around it, change is the only constant.
Also क्योंकि हमने देखा है कि जैसे आप कह भी रहे हैं कि प्लेटफॉर्म का बहुत ज़्यादा बूम हुआ है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का, स्पेशली आप जब भी बिग बॉस में भी गए थे आपने भी कहा कि कहीं ना कहीं आपको रियलाइज़ हुआ कि बाहर बहुत कुछ करके जाना चाहिए था। कितना बदलाव अब हम आप में देखने वाले हैं कि क्या लगता है कि आपको कि पीआर गेम या फिर मार्केटिंग गेम कितना स्ट्रांग होना चाहिए for an actor as well?
हाँ नहीं, मार्केटिंग पीआर की जगह है, but I have never been, मेरे लिए marketing PR has never been the spearhead. जैसे lot of actors and other professionals in our in media and entertainment, उनके लिए PR marketing is the tip of the spear. मेरे लिए कभी वैसा नहीं हुआ है। मेरे लिए हमेशा uh, जो मैं अपना अप, अपनी स्किल, अपना टैलेंट दिखाना मेरे लिए वो स्पीयर हेड है। मैं, मैं, मैं चाहता हूँ, because I think for me that is the objective कि लोग मेरी film making, story telling, acting, music वो लोगों तक पहुँचे एज एन आर्टिस्ट। और फिर ठीक है, उसको सपोर्ट करने के लिए मार्केटिंग पीआर करना मैं I I am okay with that, but I have never been the kind who leads with marketing PR. और मैं यही समझता हूँ कि फेमस होना एम्बिशन नहीं होनी चाहिए। Fame is a by product of आप क्या अचीव करना चाहते हैं। जैसे you know मैं फिल्म या म्यूज़िक की दुनिया में अपना काम uh, अपनी ऑडियंस तक पहुंच पहुंचाकर अगर जो भी फेम मिले वो करना चाहता हूँ। तो that is that is how I think it should be for everyone. Fame for fame sake just मेरे को लगता है गलत उल्टी थिंकिंग है।
बिल्कुल, लास्टली प्लीज़ बता दीजिए how was your overall experience of season six, जहाँ पर आपने अपनी बातें भी साझा की।
हाँ, बहुत मज़ा आया। ऑल्दो I wish मेरे को थोड़ा और मौका मिलता दूसरे स्पीकर्स को भी सुनने का, because there were so many you know respectable and learned speakers. तो uh, मज़ा आया, बट I just hope कि मैं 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 ज़्यादा नहीं बोला, because मैं मेरा कभी कभी जब मोटर स्टार्ट गर्म हो जाती है ना मेरी, तो फिर बहुत चलती है।
वेल, ओटीटी की धूम मची है and Rakul Preet is here with us. Rakul please बताइए, क्योंकि हमने देखा आपकी बहुत सारी फिल्में ओटीटी पर भी आई है, बहुत ही अलग तरह का कंटेंट और अ, ऐसा कहा भी जा रहा है, ऐसा ऑब्जर्व भी किया गया है कि एक्टर पर एक अलग ही जिम्मेदारी बन जाती है when it comes to specially OTT, कि कंटेंट तो बॉस देना ही पड़ेगा। How is it for you और कितना आपका इसमें एक्सपीरियंस रहा है?
मेरी एक ही फिल्म आई है डायरेक्ट टू ओटीटी, दो फिल्में एक्चुअली, बाकी थिएट्रिकल के बाद ओटीटी आए हैं। But I feel like OTT has pushed the envelope in the sense कि जिस तरह की कहानियाँ बताई जा रही हैं, hard hitting stories, great performances, you know, reality stories. So I feel कि एक राइटर्स um, और डायरेक्टर्स के माइंड में uh, वो आ जाता है कि you know OTT पे है तो अच्छा होना चाहिए, थोड़ा सॉलिड होना चाहिए। और खाली ओटीटी ही नहीं, थिएट्रिकल में भी I feel this whole change और ये जो ट्रांजिशन हुई है ओटीटी के वर्ल्ड की, that has led to some solid writing and it's a great change to embrace.
बिल्कुल, और when it comes to you as well, because आज हम देख रहे हैं कि इंडिया वेब फेस्ट में आई हैं आप, कितना आपको लगता है कि वेब की वजह से एंटायरली, uh, क्योंकि इंडिया अभी भी डेवलपिंग है, uh, कितना चेंज हुआ है when it comes to Indian cinema?
I feel the reach कि आप कंटेंट अपने घर में देख सकते हैं, because we are a huge country with a large population and not everyone could afford going to the cinemas. So I feel जो घर बैठे बैठे आपको uh, इतना सारा कंटेंट मिल रहा है and you can tell amazing stories, inspiring stories through that. I feel that's great, you know. तो अगर आपको एक हार्टलैंड की स्टोरी बतानी है जो कोई मध्य प्रदेश में बैठा हुआ इंसान देख सके, you know, किसी इंटीरियर गाँव में, even that's possible. So I feel that reach that OTT has created is amazing.
Lastly please बता दीजिए what are you wearing today और कितनी मेहनत लगी आज तैयार होने में?
और I am wearing a international designer and, uh, yeah, just Gucci boots and ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मुझे, so I think, uh, an hour and a half.
OTT platform की धूम है और इस धूम में एक और तड़का ऐड करने आ गई है उर्फी। उर्फी, आपका नया शो भी आ रहा है जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा बनी हुई है। पहले सबसे तो उसी पे बता दीजिए किस तरह का, क्योंकि कुछ, अ, अ, विजुअल्स भी सामने आ गए हैं, एपिसोड्स भी सामने आ गए हैं।
एपिसोड सामने नहीं,
हाँ हाँ एपिसोड आ गए, वही कह रही हूँ, तो उसको लेकर किस तरह का फीडबैक है आपको मिला?
Feedback is very good and I am very happy. We are trending number 1 on Prime. So बस अभी सेकंड सीजन की तैयारी शुरू हो जाए एंड सबको ये show, everyone needs to watch this show. It's a good follow reality show.
बिल्कुल, और आज आप अलग अटायर में दिख रही है, प्लीज़ बता दीजिए, क्योंकि इंडियन सिनेमा की बात हो रही है, इंडियन कंटेंट की बात हो रही है और आप भी आज इंडियन लुक में।
आज मैंने बस एक कॉटन की सिंपल सी साड़ी पहनी है, that's it. Today I just को थोड़ा फॉर्मल बोला गया था मुझे, तो मैंने कहा फॉर्मल इन साड़ी बेस्ट लगती है मुझे फॉर्मल में।
तो आज ज़्यादा मेहनत नहीं लगी।
नहीं, साड़ी में तो बहुत मेहनत लगती है यार पहनने में, but I it's very comfortable.
बिल्कुल, ऑल्सो क्योंकि जब इंडियन कंटेंट की बात होती है उर्फी, किस तरह से देखती हैं आप इस एंटायरली ओटीटी को, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा योगदान आपके करियर में भी रहा है, बी इट ओटीटी या फिर बी इट सोशल मीडिया की बात की जाए।
Uh, किस तरह से देखती हूँ मैं ओटीटी के प्लेटफॉर्म को, मेरे करियर को?
आपके करियर को किस तरह से?
मेरा करियर एक्चुअली मुझे लगता है अभी स्टार्ट हुआ है after this show and I am just hoping कि थोड़ा सा और इसके बाद मुझे पुश मिले because I have great aspirations and very big ambitions.
बिल्कुल, ऑल्सो क्योंकि जब ओटीटी की बात होती है, आपने बिग बॉस ओटीटी में भी हिस्सा लिया था और फिर कितना आपको ऐसा लगता है कि इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वास्ट ऑडियंस होती है, वास्ट कंटेंट होता है।
OTT is very important because और अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ रही हैं, लोग अपने कन्वीनियंस के हिसाब से चाहें तो अपने फ़ोन पे देख सकते हैं, जब मर्ज़ी देख सकते हैं, uh, उनको किसी चीज़ का टाइमिंग का वेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो I think it's it's amazing for the audience and also for people like us, we are getting more and more opportunities in OTT.
बिल्कुल, और आज यहाँ पर आप इंडिया फेस्ट में आई हुई हैं, सीज़न 6 है इसका, किस तरह का एंटायरली एक्सपीरियंस रहा?
I, I just spoke at the table and I think I'm very honored that, uh, India Web Fest invited me and, uh, we spoke about OTT and my show. It was an amazing experience.
बिल्कुल, और फिर जिस तरह के एपिसोड्स अभी तक सामने आए हैं, क्या उम्मीद रखनी चाहिए कि कितना आपका एक ओवरऑल एक्सपीरियंस रहा था अपनी लाइफ को इस तरह से शोकेस करने?
Uh, experience मतलब है तो मेरी लाइफ थी, बस कैमरा लग गए थे, जैसे अभी हम बात कर रहे हैं बस 4 कैमरा और यहाँ लग जाएंगे। So it was just my life and my life is out there, that's it.
Shall we expect कि आने वाले दिनों में कुछ अलग स्टोरी लाइन के साथ या फिर कुछ एक फिक्शन तौर पे या फिर नॉन फिक्शन कंटेंट के साथ आप नजर आएंगे?
I want to, कुछ होगा तो why not.
किस तरह के रोल्स हैं जिसमें आप एक्सप्लोर करना चाहें?
देखो, भिखारी को भीख जितनी मिली उतनी ठीक, तो जो ऑफर आएगा उस हिसाब से देखा जाएगा। <laughs> Yeah, thank you, thank you.
Indian content का बहुत ही अलग धूम बहुत ही तेज़ी से और बहुत ही दूर तक पहुंच गया है। Barkha is here with us. Barkha, you have witness this कि किस तरह से पूरी uh, जो इंडियन सिनेमा है या इंडियन कंटेंट की जब हम बात करते हैं, अलग-अलग तरह से अलग-अलग जॉनर्स में हम अब एक्सप्लोर कर पाते हैं, कहीं भी कैसे भी, क्योंकि हर जगह हमने देखा है कि इंडिया अभी भी डेवलप कर रहा है। कितना लगता है, कितना मायने रखता है और कितना चेंज आया है ओटीटी की वजह से या इस तरह से कंटेंट प्रोड्यूस करने की वजह से?
I think OTT की वजह से, um, okay, you're holding it cool.
Opportunities बहुत बढ़ चुकी हैं, not just for actors but also for technicians, also for directors, for you know people who make content, script writers, consumers and most importantly audience के लिए, सबके लिए, क्योंकि इतना सारा और कंटेंट आया, इतना सारा और प्लेटफॉर्म मिला है अच्छा अच्छा कंटेंट आने के लिए, तो I think opportunities बहुत खुल गई हैं और uh, इसकी वजह से काफ़ी एक्सपेरिमेंटेशन लोग ट्राई कर रहे हैं, because of which कुछ चीज़ें वर्क कर जाती हैं बहुत अच्छे से, जिसकी वजह से इंडिया को एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे भी अच्छा स्टैंडिंग मिल रहा है। काफ़ी सारे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स जो थे, अवार्ड्स थे, India has brought home a lot of awards. तो I think uh, बहुत अच्छा टाइम है to experiment with different kinds of content, all thanks to the OTT boom.
Also Barkha, कितना आपके ज़िंदगी में कितना अफेक्ट किया है इसने, because we have seen you कि कितने सारे सीरीज़ में आपने परफॉर्म किया है और uh, कुछ ऐसे स्टोरी लाइन आप लेकर आए थे जो कि बहुत ही यूथ कनेक्टिंग रहा है।
Yes.
सो, कितना इसमें भी फ़र्क आया है इन योर पर्सनल लाइफ?
मेरा करियर चेंज किया है, I am not going to lie, because जब मैंने शुरू किया था या तो आप बॉलीवुड पिक्चरें कर सकते थे या आप एड्स करते थे या आप टेलीविजन शोज़ करते थे। That's about it, you know, there was no Netflix, there was no YouTube पे भी कंटेंट बनना शुरू हुआ था, और जब बनना शुरू हुआ और मुझे पता चला, मुझे इंटरेस्ट आया उसमें एंड मैं शिफ्ट हुई वैसे टाइप के यूथ कंटेंट में, youth centric shows, youth content में, एंड वहाँ से मेरी लाइफ बदल गई, because वहाँ से one thing led to another. तो टू आंसर योर क्वेश्चन, मेरी लाइफ में कैसे फ़र्क पड़ा है, मेरी लाइफ बदल गई है। <laughs>
Because क्योंकि हमने देखा कि बहुत ही दो तीन शोज थे एमटीवी या फिर बिंदास, इस तरह के शो टीवी सीरियल चैनल्स थे, हाँ, और वो उसी तरह के आते थे और अब we can see a wide spread in it.
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बहुत कम थे। हाँ जी, हाँ जी। अब because of OTT platform सबके लिए सब कुछ है। You know, मेरी 80 साल की दादी के लिए भी उनके हिसाब से कंटेंट है, मेरे नेफ्यू uh, के लिए जो प्रॉबेबली दो साल का है, भतीजा है, उसके लिए भी कंटेंट है, मेरी मम्मी के लिए कंटेंट है, मेरे पापा के लिए कंटेंट है। सो I think सबके लिए सब कुछ है। So I love it clearly. मैं बहुत मतलब <laughs> खुश होकर बोलती हूँ इसके बारे में, because I feel that it's a great time and बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ uh, मिली हैं, which I think is a very good space.
और आज आप फेस्ट में आई हैं वेब के, और वो भी सीजन सिक्स है, सो किस तरह का एंटायर एक्सपीरियंस रहा है आप?
हाँ जी, हाँ जी। मैं एक्चुअली I W M के इस कॉन्क्लेव में uh, काफ़ी सालों से जुड़ी हुई हूँ, तो uh, हर साल आती हूँ, हर साल किसी ना किसी या तो पैनल में आती हूँ या अवार्ड फंक्शन में आती हूँ, तो uh, काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप है I W M के साथ, काफ़ी साल पुराना है एंड uh, बहुत मज़ा आता है because uh, uh, ये जो पैनल्स होते हैं, टॉक्स, की नोट स्पीचेस होती हैं, एक्चुअली बहुत इन्फॉर्मेटिव होती हैं। तो लास्ट ईयर भी अपना पैनल करने के बाद मैं बैठी थी एक दो घंटा दूसरों का पैनल सुनने के लिए, because आपको एक जगह में इतने सारे लोगों का इंसाइट मिलता है। जैसे मैं जो पैनल करने जा रही हूँ उसमें मैं एक एक्टर हूँ, बट then एक सी ई ओज़ हैं, लोग जो कंटेंट बनाते हैं, जो कंटेंट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, आपको पूरा 360 डिग्री व्यू एक पैनल में मिल जाएगा। So I think it's very informative.
एक नई कहानी के साथ और बहुत सारा सस्पेंस लेकर Rahul Bose is coming here with us. Rahul, uh, क्योंकि सिर्फ एक मोशन पोस्टर अभी तक सामने आया है और इतनी क्यूरोसिटी पैदा कर दी है इसने सस्पेंस को लेकर, स्पाई थ्रिलर को लेकर, क्या अनवील करना चाहेंगे इसके बारे में?
स्पाई थ्रिलर तो है ज़रूर, लेकिन स्पाई थ्रिलर थ्रिलर में हम अक्सर देखते हैं कि बैड गाय कौन है, क्या जो मकसद है स्पाई का, जेम्स बॉन्ड जैसे, क्या वो हो पाएगा कि नहीं। इसमें वैसा स्टोरी टेलिंग नहीं है। इसमें जो शख्स है जो इस स्पाई थ्रिलर में इन्वॉल्व हो जाते हैं एक तरफा, ऐसा नहीं कि दूसरी तरफ पे यू नो विलन है, उसी तरफ जो ही तीन के तीन जो शख्स कोशिश कर रहे हैं किसी एक सच पे पहुंचने के लिए, उनमें कौन सही है कौन गलत है, कौन सफ़ेद है और कौन काला है, कौन झूठ बोल रहा है और कौन कौन सच बोल रहा है, this becomes the element in this in this movie which I find very interesting.
So, थोड़ा सा हम चाहेंगे कि आप आपके कैरेक्टर के बारे में बताएं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सस्पेंस भी क्रिएट कर रहा है ये।
Um, मेरा कैरेक्टर का नाम है जगदीश सोंढी और वो रॉ में काम करता है, काफ़ी सीनियर है और आई थिंक ग्लो मतलब ज़िंदगी में उसका जो आउटलुक वो है सेल्फ सर्वाइवल, उसे सर्वाइव करना है, उसे कामयाब बनना है, श्रेय उसका हो, तो ये एक तरफा है और दूसरी तरफ है कि duty to the country, to the nation. तो इन दोनों के बीच में तनाव जो बनता है, तो which way does Sondhi go, it's a very interesting character.
And, uh, we will be thrilled to watch this as well. But then Rahul, we'd like to know, क्योंकि, uh, यहाँ हम OTT की बात कर रहे हैं, थिएटर, टीवी और इन सब के बारे में कि किस तरह से हर एक प्लेटफॉर्म अपना जो शेयर है वो देता है हिंदी सिनेमा को, हिंदी कंटेंट को। But then what do you think कि OTT के आने की वजह से कितना ज़्यादा जिम्मेदारी वाला जो एक, uh, बोझ है वो आ गया है हर एक एक्टर पे, क्योंकि जहाँ हम, uh, थिएटर की बात करते हैं तो वहाँ पर तो एंटरटेनमेंट चलता है, but then when it comes to OTT it is, uh, important कि आप कंटेंट दें।
मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा, क्योंकि uh, मेरा जो डेडिकेशन है और कमिटमेंट है प्रोजेक्ट को, चाहे वो uh, दस रुपए के लिए स्टेज पे आना हो या दस करोड़ के लिए किस, किसी फिल्म में आने आना हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। Commitment and the dedication and preparation and the integrity to the craft is the same. I can't do anything different. I do the I do my hundred percent wherever I go.
Lovely. Please tell us what you're wearing today and what are we looking forward to, because आज, uh, India Web Fest रखा गया है।
I have no clue.
I have no clue, but, uh, whatever it is, it's very comfortable. A discussion on, um, I think, Berlin, on OTT, on what's happening on the web. So I'm looking forward to it.
Manish Kalra and Atul Sabharwal here with us. थोड़ी सी रोशनी डालेंगे इस बात पर कि किस तरह से जब हम देखते हैं ओटीटी के बारे में या फिर कंटेंट के बारे में, सर स्पेशली आपसे when it comes to content, कितना अलग हो जाता है उससे uh, संजोना कि आप किस तरह से उसे स्क्रीन पे प्रेजेंट कर सके, specially when it comes to OTT comparatively to theatrical release.
For films, it's the same. I don't think it changes anything. For series, of course, it's different because it's a longer format and you have to think in terms of episodes and in terms of high points and cliffhangers as they are called. But, uh, film banate waqt, I don't think, uh, except for originals which are commissioned, uh, I think the distribution decides the destiny a little later, and that doesn't affect the creative decision. I'm sure you would agree as to how includes, it broadens the spectrum is what I would say. I don't think it there's any specification yet as to, okay, this kind of story for OTT and this kind of, uh, story for theatrical. And like Zee did Joram as theatrical a few months ago. So I, at least on this side, on the creative side, I don't know if there's a mandate. They would be able to shed the light better on this.
Yeah, from the content and OTT perspective, uh, we look for, uh, more evolved stories wherein the characters are more complex, the layers are unraveling, because we get a lot of data about consumer. We know that, hey, we need to keep them engaged for those 2 hours, 1.5 hours. So there needs to be some up and down in the story, which comes in every 7 to 8 minutes. The characters need to evolve, the layers need to come out. So you will see OTT has more complex stories. It has more evolved, uh, layers. We do not want linear stories like cinema. One love story, uh, sampling will kind of work. And we have seen some of those stories do well as well. But in OTT, we look for kind of more broadly evolved stories. Uh, even in series, I think like Atul said, uh, series are more long format and each episode has to have, let's say, an opening hook or cliffhanger, some high points in between. So art of storytelling, I think, is evolving with OTT. But ultimately, good storytellers is what we are looking for. But I like when I look for any plot, it has to be about the plot. It has to be about the story. Uh, then who's telling the story? Then how do I ensure we get the right characters to fit in with the right actors? So all that. But, uh, definitely, uh, I think, uh, storytelling versus normal, uh, platforms is much more evolved and getting, uh, more evolved as we go forward.
साथ ही क्योंकि ओटीटी की जब हम बात करते हैं, मतलब पूरे वेब दुनिया की बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि कितना ज़्यादा किसी भी प्रोडक्ट को बेचना ज़रूरी है। मतलब कोई भी फिल्म आ रही है, कोई भी सीरीज़ आ रही है, तो it is important to sell it rightly.
सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर सही पीआर होना, मार्केटिंग होना, कितना लगता है कि कंटेंट के साथ साथ ये सब भी is playing a very big part in it?
I think it is playing a very big part. It is, as the content is becoming crowded and it, the platforms are getting overpopulated, for your product to stand out, I think you need a good marketing team and a good social media team and a good plan, you know, because how do you differentiate? Because if everybody is ticking the same boxes, then what are you doing? I, that's what I feel.
Yeah, I think like Atul said कि प्रोडक्ट अच्छा बना लिया आपने, पर कस्टमर के पास इतना कंटेंट आ रहा है आजकल, there is a plethora of content, अब उनको क्या पिक करना है? So unless the right message reaches them through right mediums, whether it's social or PR or marketing or TV, and, uh, in the right format. So मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, let's say कि हम साल में पचास कंटेंट बनाते हैं, ठीक है। अब हर एक कंटेंट को यूनिकली मार्केट करना पड़ता है, because customer कौन है, किस तरह से देखना चाहता है, किस तरह के मीडियम पे उसको देखेंगे। So that's an important part. And what I also learn is अगर कंटेंट अच्छा नहीं है, आप कितनी भी मार्केटिंग कर लीजिए वो नहीं चलेगा, वो बिल्कुल क्लियर है, because customer को कंटेंट अच्छा चाहिए। तो marketing helps, marketing helps to amplify, it becomes a catalyst, it helps you reach more people, but ultimately you have to create great content to get the right, uh, leverage for it. Yeah.
Lastly, we'll just like to know that आज हम इंडिया वेब फेस्ट पर आए हैं, what are we looking forward to? किस तरह की आज बातें आपसे हमें सुनने को मिल रही है?
हम तो अपने ट्रेलर लॉन्च में इंटरेस्टेड हैं, हम तो वो देखना है, <laughs> बाकी पता नहीं, but I am sure there is a great panel out there and it will be a good learning exercise, specially for me, to be able to understand what the platforms are looking for and how can one be more inclusive and more participative in, uh, you know, from the creative side into achieving those goals and reaching out the wider audience. So more for learning area.
Yeah, I think I'm looking forward to the panel, and, uh, obviously there are some other good speakers, so there should be some, uh, some good learning on digital as well as how the world is evolving. So excited about it.
एक बहुत ही बेहतरीन और सफल इवेंट और इस वक्त Siddharth Layak is here with us. Siddharth, क्योंकि uh, जिस तरह से हम देखते हैं कि कंटेंट पर ज़्यादा जोर देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि नहीं तो कुछ भी दे दिया जाएगा और हमें बोलेगा कि आप ले लीजिए। क्योंकि जब थिएट्रिकल की बात आती है तो बहुत ही एंटरटेनमेंट के बारे में जिक्र होता है, लेकिन जब ओटीटी की बात आती है तो वो ज़िम्मेदारी ऑडियंस को अपील करती है, साथ ही ऑडियंस अब डिमांड भी करती है। कितना इस पर आज के इस फेस्ट में फोकस हुआ है उस पर?
पहले तो मैं स्टार्ट ही करूँगा अमित त्यागी सर, सर का thank you बोल के। We have known each other for many years now, और कुछ भी हम uh, करते हैं जो नया होता है, इनोवेटिव होता है, अमित सर हमेशा हमें सपोर्ट किए हुए हैं, अभी भी कर रहे हैं। और टॉकिंग अबाउट your question, मुझे लगता है कि ओटीटी बहुत वैरायटी कंटेंट लाती है, बहुत ही डिफरेंट स्टोरीज़ लाती है, डिफरेंट किरदार, डिफरेंट कहानियाँ हर डिफरेंट देश के प्रांतों से लाती है। सो ओटीटी बहुत सारे एक्टर्स को काम भी देता है, अपॉर्चुनिटी भी देता है। तो I think it's a huge opportunity for everyone in this ecosystem. सबको बहुत काम मिल रहा है, ऑडियंस एंगेज हो रही है, एंटरटेन हो रही है और ये तो बस शुरुआत है।
बिल्कुल, और ये जो फेस्ट भी है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि सीज़न सिक्स तक पहुंच गया, मतलब लोग सच में पसंद कर रहे हैं, लोग इसके बारे में बात करना चाहते हैं और समझना चाहते हैं। लेकिन आपसे जानना चाहूँगी अभी तक ये सिक्स सीज़न तक आने का किस तरह का एक कारवां रहा है?
जब हमने स्टार्ट किया था तब ओ टी टी इंडस्ट्री बहुत ही नई थी। उस टाइम नेटफ्लिक्स वगैरह भी इंडिया में लॉन्च नहीं हुई थी। They were at the very nascent stage. पर हमने रिसर्च के थ्रू, अंडरस्टैंडिंग के थ्रू रियलाइज़ किया कि ये इंडस्ट्री में बूम हंड्रेड परसेंट होगा, इसका ग्रोथ होगा। That's how we kept at it. हम कॉन्स्टेंटली uh, इस इकोसिस्टम, uh, इस uh, दुनिया के बारे में लिखते रहते हैं, एडिटोरियली कवर करते रहते हैं। And it's been six years, we are learning with each passing year. इस बार आप देखोगे तो लाइनअप बहुत ही स्ट्रॉन्ग था, कॉन्वर्सेशंस बहुत ही रेलिवेंट थे और hopefully the seventh year will be bigger and better.
Also क्योंकि यहाँ पर आ, मैं टॉपिक्स के बारे में बात कर रही थी कि कौन से इस तरह के टॉपिक्स इस बार स्पेसिफिकली छेड़े गए हैं और क्या एक आउटकम भी निकल के आया है। ऑल्सो आप कितना इम्पोर्टेंट समझते हैं कि इसके बारे में बात करना, इसके बारे में समझना कितना इम्पोर्टेंट है?
हमने बहुत थ्रू आउट द डे काफ़ी सारे टॉपिक्स पे हमने डिस्कस किया जो लोग जानना चाहते हैं ओ टी टी इंडस्ट्री में क्या हो रहा है। सुबह हमारी नेटफ्लिक्स की पैनल हुई जहां उन्होंने बताया कि अगर कोई नेटफ्लिक्स के साथ काम करना चाहते हो तो किस तरह के content they are looking at it. फिर हमारा ब्रांडेड कंटेंट पैनल हुआ, we spoke about influencer marketing, we spoke about different business model like S V O D, A V O D. फिर हमारा बर्लिन जी फाइव के मूवी का ट्रेलर लॉन्च हुआ। Rakul Preet Singh आई जो अपने women characters, strong characters on O T T के बारे में बात हुआ। हमने सोशल मीडिया के बारे में बात की। तो थ्रू आउट द डे काफ़ी रेलिवेंट कॉन्वर्सेशन हुआ and I believe people enjoyed the overall discussions.
बिल्कुल, जाते जाते प्लीज़ बता दीजिए आने वाले दिनों में क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए और कितना और आ, इन सारी ही चीज़ों पर आपकी और नज़र रहने वाली है।
हाँ, हमने इस इंडस्ट्री पे तो काफ़ी नज़र है हमारे ओ टी टी, हम गेमिंग वगैरह पे भी फोकस कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट जो रेगुलर टेलीविजन मूवीज़ सेक्टर्स है वो तो हमारा रेगुलर ब्रेड एंड बटर है ही, but we constantly look at you know good associations like we have with Aaj Tak, saas bahu betiyaan, कि हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को रीच आउट करें वाया वट एवर इनिशिएटिव्स हम जो कर रहे हैं और किस तरीके से नया नया इनोवेशन लाए बातचीत के थ्रू, डिस्कशंस के through, leadership point of view sharing के through. That is what we are looking at and hopefully we can do interesting stuff in the future also.
यानी ये है इंडिया के सबसे बड़े ओटीटी और वेब एंटरटेनमेंट का कॉन्क्लेव, जिसे आईडब्ल्यूएम बस की टीम ने पेश किया है और हमने इनके पलों को अपने कैमरे में कैद किया है।
हम तो लेकर ही आते हैं आपके लिए 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप यही वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं ना, saas bahu aur betiyaan.